बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, hello guys, welcome to legal YouTuber channel. दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ लेटेस्ट मेजर अपडेट्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों कि आने वाले दिनों के अंदर कनाडा कौन कौन लोग इंटर हो सकते हैं। सेकंड अपडेट के ऊपर हम बात करेंगे इंडिया और कनाडा के ट्रैवल बैन को लेकर, और थर्ड अपडेट के ऊपर हम बात करेंगे कुछ स्मॉल चेंजेस की। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं इस वीडियो को शुरू। मेरा नाम है राजिक और आप देख रहे हैं Legal YouTuber चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों बता दूं कि जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो या प्लीज नीचे रेड बटन होगा उसको दबा दो, बेल को दबाना बिल्कुल मत भूलना ताकि आपको मेरा हर नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिले। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि आने वाले टाइम के अंदर कौन कौन लोग कनाडा ट्रैवल कर सकते हैं। नंबर वन के ऊपर अगर हम बात करें दोस्तों तो कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने अनाउंस कर दिया है कि नौ अगस्त से यू एस के तमाम कैटेगरीज के लोग जो हैं वो कनाडा ट्रैवल कर सकते हैं। अब ट्रैवलिंग के लिए जो रिक्वायरमेंट्स रखी गई है वो देख लेते हैं। नंबर वन के ऊपर Covid nineteen negative test result जो है वो आपके पास होना चाहिए। सेकंड रिक्वायरमेंट ये है दोस्तों कि वो टेस्ट जो है वो बहत्तर आवर्स पहले का ही होना चाहिए और अराइव can application पर अपडेट होना चाहिए। अब हम बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की जो कि तमाम कंट्रीज के लिए है। तो यहाँ पर भी दोस्तों कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने अनाउंस कर दिया है कि सात दिसंबर से जो है वो तमाम कंट्रीज से तमाम कैटेगरी के लोग जो हैं वो कनाडा ट्रेवल कर सकते हैं और उनको होटल क्वारंटाइन भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इनके लिए जो ट्रैवलिंग की रिक्वायरमेंट्स रखी गई है वो देख लेते हैं। नंबर वन के ऊपर वही सेम रिक्वायरमेंट है कि Covid nineteen negative test result आपके पास होना चाहिए। सेकंड रिक्वायरमेंट भी बिल्कुल सेम है कि वो टेस्ट बहत्तर आवर्स पहले का ही होना चाहिए और अराइव can application पर अपडेट होना चाहिए। थर्ड रिक्वायरमेंट के ऊपर है कि फुली वैक्सीनेट होना जरूरी है और कनाडा ने जिन जिन वैक्सीन को अप्रूव किया है वही वैक्सीन आपने लगवाई भी हो। अब इस अपडेट में दोस्तों तमाम लोग एलिजिबल हैं, चाहे आप विजिटर हो, चाहे आप पी आर होल्डर हो, चाहे आप वर्क परमिट होल्डर हो या फिर स्टूडेंट हो, तमाम के तमाम लोग जो है वो सात दिसंबर के बाद जो है वो कनाडा इंटर कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों सेकंड अपडेट की जो कि कनाडा और इंडिया के बैन को लेकर है। दोस्तों Canada I R C C की तरफ से अनाउंस कर दिया गया है कि वो दोबारा से इंडिया के बैन को जो है वो मजीद एक्सटेंड कर रहे हैं इक्कीस अगस्त तक। इंडिया हाई कमीशन ने दोस्तों जो रिक्वेस्ट की थी उसका अब तक Canada I R C C की तरफ से कोई भी रिप्लाई देखने को नहीं मिला। साथ ही दोस्तों Canada I R C C ने रीजन भी दे दिया है बैन का कि उन्होंने बैन को क्यों एक्सटेंड किया। उनका कहना है कि डेल्टा वेरिएंट बहुत ज्यादा इंडिया के अंदर फैल रहा है जिसकी वजह से मजीद थर्टी डेज के लिए इंडिया को बैन रखा जा रहा है।
अब हम बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, जो कि छोटी सी अपडेट है। दोस्तों सात अगस्त के बाद जो लोग भी कनाडा ट्रैवल करेंगे उनको पोस्ट अराइवल टेस्ट भी जो है वो कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जो कि काफी ज्यादा अच्छी न्यूज है। लेकिन दोस्तों उन्होंने अपनी अपडेट में ये चीज भी मेंशन की है कि ऐसा नहीं है कि किसी को भी जरूरत नहीं पड़ेगी, वो रैंडम पीपल्स को चूज कर सकते हैं और फिर उनको पोस्ट अराइवल टेस्ट जो है वो करवाना होगा। अब हम बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की कि Canada I R C C ने नौ अगस्त से जो है वो अपने और भी एयरपोर्ट्स खोलने का फैसला कर लिया है। अब कनाडा के बाकी एयरपोर्ट्स भी जो है वो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स को एक्सेप्ट करेंगे। ये भी एक काफी अच्छी न्यूज है दोस्तों। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की। Canada I R C C ने दोस्तों अनाउंस कर दिया है कि वो पेरेंट और ग्रैंड पेरेंट प्रोग्राम जो है वो ओपन करने जा रहे हैं आज से। तो अगर आप भी अपने पेरेंट या ग्रैंड पेरेंट्स को इनवाइट करना चाहते हो तो अब आप इनवाइट कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी कुछ छोटी छोटी अपडेट्स जो कि कनाडा की तरफ से देखने को मिली थी आज सुबह में ही। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर प्लीज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को जरूर Subscribe कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।